हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज है ना मैं दो केक बनाने जा रही हूँ एक साथ, और दोनों का ही ना मैं बैटर एक साथ ही बनाई हूँ। हाफ़ हाफ़ के जी का मुझे दो केक बनाना है, इसके लिए मैं 200 ग्राम premix ली हूँ और मैं प्रिस्टीन कंपनी का लेती हूँ। और इसको है ना लेने के बाद है ना मैं छान लेती हूँ। अगर आप नहीं छानेंगे तो भी चलेगा, लेकिन क्या रहता है ना फिर बैटर टाइम तक का घोलना पड़ता है, उसमें लम्स रह जाते हैं। तो इसके लिए ना मैं छान लेती हूँ, छानना ज़रूरी नहीं है। आप अगर बिना छाने भी बनाएंगे ना तो भी एकदम अच्छा बनेगा। रेडीमेड का तो यही एक फ़ायदा रहता है कि आप कितना भी कट फोल्ड करो, कितना भी ओवरबीट करो, कुछ भी इफ़ेक्ट नहीं करता है उसमें, वो एकदम अच्छा ही बैटर तैयार होता है आपका। और ये मैं थोड़ा सा ऑयल डाली हूँ और थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका ना स्मूथ बैटर बना रही हूँ। और रेडीमेड में यही एक फ़ायदा रहता है कि जब भी आपको केक बनाना है तो कुछ नहीं, आपको वेट करके अपना premix ले लो और पानी डाल के उसका एक घोल बना के आप रख दो उसको बेक होने के लिए। और जो हम लोग होममेड premix बनाते हैं ना, उसमें बहुत सारे प्रोसीजर करने रहते हैं, पूरा ही नाप नाप के लेना रहता है। अगर उसमें मिस्टेक हो गया ना तो आपका अच्छे से बनेगा ही नहीं। और इसमें क्या रहता है ना कि आप कितना भी ओवर मिक्स करो और ये बैटर बना कर है ना आप एक दो घंटे तक रख भी देंगे कि जैसे आप बेक नहीं किए या आप बहुत सारा एक साथ बना लिए हो बाद में बेक करोगे तो भी कोई इफ़ेक्ट नहीं आएगा, आपका आराम से उतना ही स्पॉन्जी केक तैयार होने वाला है। और ये मेरा बैटर तैयार हो गया है, आपको भी ऐसे ही करना है। और अगर आप लोगों के पास वेट मशीन नहीं है तो आप लोग है ना दो सौ एम एल वाले से एक कप ले लेंगे ना तो हाफ़ के जी का केक तैयार हो जाएगा। और ये है ना मैं पहले टिन में ना ऑयल लगा के उसको ग्रीस कर ली हूँ और कुछ भी नहीं लगाई हूँ, अच्छे से ही डिमोल्ड हो जाता है। अगर आप घर का premix यूज़ कर रहे हैं तो लगा भी लें, लेकिन है ना बाहर वाले में कोई दिक्कत नहीं रहता है। ज़रूरी नहीं है कि आप मैदे से डस्ट करें, नीचे बटर पेपर लगाएं। हाँ लगाएंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन अगर नहीं भी लगाएंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ कभी कभी आपको क्या रहे इमरजेंसी में मुझे डिमोल्ड करना है तो आप है ना बटर पेपर ज़रूर लगा दें, उससे क्या इतना फट से हो जाता है। और इसमें क्या रहेगा, आप जब ठंडा कर लेंगे ना उसके बाद ही डीमोल्ड होगा, नहीं तो फिर इसमें दिक्कत हो जाएगा। तो मुझे इतना इमरजेंसी नहीं था जब ये बैटर बनाई थी, मैं काफ़ी टाइम पहले ही बना ली थी और मैं है ना बाद में केक बनाई हूँ, तो इसलिए मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं था। तो इसलिए मैं ना बिना बटर पेपर ही लगाए रख दी हूँ। आप लोग है ना अगर इमरजेंसी में बना रहे हैं तो ज़रूर लगाएँ। और ये ना मैं चूल्हे पे बेक कर रही हूँ, मुझे आधा आधा घंटा लगा था दोनों को बेक करने में। और ये मेरा केक तैयार हो गया। आज मैं आप लोगों के साथ एक शेयर कर रही हूँ और एक है ना मैं कल शेयर करूँगी, कल या परसों शेयर करूँगी, जो भी रहेगा। और ये जब मैं केक बना रही थी ना इतना गड़बड़ हुआ कि मैं क्या बोलूँ, आप लोगों से बोलते हुए भी अच्छा नहीं लगता है कि बार बार आप बोलोगे कि सेम प्रॉब्लम ही रहता है इनके साथ। लेकिन क्या करूँ, आप भी समझ सकते हो कि जब मैं इतना मेहनत करके केक बना रही हूँ तो क्या रिकॉर्ड ऑन नहीं करती। मेरा है ना बीच में रिकॉर्डर ही बंद हो गया था, स्पेस रनिंग आउट हो गया था। और इसमें है ना मैं दो लेयर करी हूँ। और ये चोकोन वाला है ना काफ़ी सुंदर तो लगता है केक, लेकिन इसकी फिनिशिंग देने में ना काफ़ी टाइम लग जाता है। और ये है ना मैं रोज़ा खोलने के जस्ट एक घंटा पहले ही मैं बना रही थी, इसके लिए है ना मैं इसकी फिनिशिंग ही नहीं दी उतने अच्छे से। और क्यों नहीं दी, कितना गड़बड़ हुआ आगे सारा शेयर करूँगी मैं आप लोगों के साथ। और बीच में है ना मैं थोड़ा सा whipping cream डाल के ही गनाश डाल के मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि मैं बोले अभी क्रीम में डाल दूँगी ना तो मेरा पूरा क्रीम कलर हो जाएगा और मुझे वाइट क्रीम की ज़्यादा ज़रूरत थी। और बीच में ना मैं अच्छे से ही गनाश डाल रही हूँ, उसके बाद ये दूसरा लेयर डाली हूँ और इसकी सोकिंग मैं अच्छे से कर रही हूँ, आप लोग भी देख रहे होंगे। अगर मैं रोज़ केक बना रही हूँ, रोज़ सोकिंग कर रही हूँ और मेरा केक अच्छा है तो समझ सकते हो आप। तो अगर आप लोगों को डर लग रहा है तो आप लोग है ना एक बार सोकिंग करके ज़रूर देखें अपने केक को, काफ़ी अच्छा मॉइस्ट रहता है। और मैं शुरू शुरू में नहीं करती थी, मुझे खुद को डर लगता था, इसके लिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। हम लोग का क्या रहता है, अगर क्लासेस लिए रहते हैं तो कॉन्फिडेंस अंदर ज़्यादा रहता है, अगर क्लासेस नहीं लिए हैं और कहीं देख के सीख रहे हैं तो थोड़ा डर लगता है। तो अगर आप लोग भी ऐसा डर रहे हैं तो बिल्कुल भी मत डरिए। और ये है ना मैं क्रम कोट कर रही हूँ, इससे क्या रहेगा ना, इसके क्रम उस ऊपर नहीं आएंगे, लेकिन इस ये वाले केक में या किसी में तो मेरा थोड़ा सा ऊपर आ गया था, बाद में मैं उसको निकाली हूँ। तो कभी आपके साथ भी ऐसा हो जाए ना तो ऊपर आ जाए एक दो क्रम, तो आप लोग उसको निकाल लें। और ये पाइपिंग बैग में भरकर मैं ये इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग कर रही हूँ, क्योंकि है ना मुझे ये वाला स्टेप ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपको डायरेक्ट करना है तो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है ना मैं पैलेट नाइफ़ लेके पहले इसको थोड़ा सा ना स्मच कर दी हूँ। उससे क्या रहेगा कि जब स्क्रेपर यूज़ करूँगी तो एकदम अच्छे से हो जाएगा। लेकिन क्या हुआ, ये चौकोन वाला है, गोल वाले का क्या रहता है कि एक जगह रखे और टर्न टेबल घुमा दिए ना, वो फिनिशिंग खुद ही हो जाता है। ना आपको हाथ घुमाना है ना कुछ, खाली एक जगह स्क्रेपर रखना है। लेकिन इसमें क्या रहता है ना कि अपने हाथ को चलाना रहता है। और इसकी फिनिशिंग देने में ना मुझे लग रहा था कि थोड़ा टाइम लग जाएगा और मुझे इसके बाद एक और केक बनाना था, तो इसके लिए ना मैं सोची कि लाओ स्क्रेपर यूज़ कर लेती हूँ। पर ये स्क्रेपर मेरा काफ़ी टाइम से हो गया, दो साल का हो गया है ना, तो ये ख़राब हो गया। इसके जो साइड में ऐसे रेशे रेशे निकले हैं, इससे क्या हो रहा था ना कि मेरी है ना क्रीम ही उखड़ रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे फटी फटी सी क्रीम है। तो मैं बोली थोड़ा करने के बाद मैं बोली जाने दो, लाओ फाइनल फिनिशिंग अच्छे से ही कर देती हूँ। तो आप लोग देखेंगे ना इसके बाद है ना मैं फिर से इसको हटाई हूँ और मैं सोची कि जाने दो अच्छे से स्मूथ ही कर देती हूँ। तो मैं है ना वापस से स्क्रेपर ली हूँ और इसको स्मूथ करने की कोशिश कर रही थी। फिर मेरे घर वाले बोले अरे जाने दो, उसी से कर दो, उतना नहीं वो दिखेगा, फ्लावर्स बना दोगे ना तो कवर हो जाएगा और इसमें और थोड़ा टाइम चले जाएगा, तो आप है ना स्क्रेपर ही घुमा दो। तो फिर है ना मैं ये सब करने के बाद है ना वापस से स्क्रेपर चलाई हूँ और फिर से मुझे लग रहा था कि अरे मेरी फटी फटी सी क्रीम लग रही है। मैं बोली जाने दो, फ्लावर से मैं कवर कर दूँगी। तो अगर आपका स्क्रेपर भी ऐसा ख़राब हो तो आप लोग है ना बिल्कुल भी ऐसा मत करें मेरी तरह। मेरा ये केक है ना ऑर्डर का नहीं है, ये मैं अपनी भांजी के बर्थडे के लिए सरप्राइज़ प्लान कर रही हूँ, अभी उसको पता नहीं है। इसके लिए ना मैं उसको देने के बाद ही अनलिस्ट करूँगी, अपलोड अभी कर तो रही हूँ लेकिन है ना अनलिस्ट नहीं करूँगी। जब उस तक केक पहुँच जाएगा उसके बाद मैं इसको अनलिस्ट करूँगी। तो इसके लिए मुझे फिनिशिंग का उतना दिक्कत नहीं था। तो ये देखिए मैं वापस से वो स्क्रेपर चला दी हूँ। मैं बोली जाने दो, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि है ना मुझे आप लोगों के साथ केक शेयर करना रहता है और उसमें ना अच्छी सी फिनिशिंग ही नहीं आ रही थी। इसमें मन तो ख़राब हो रहा था लेकिन लेट हो रहा था ना, इसके लिए मैं बोली जाने दो।
और यहीं पर जब मैं इतना बनाई है ना तो क्या हुआ कि मेरा मोबाइल है ना स्पेस रनिंग आउट बता दिया तो उसमें क्या रहता है, अगर तुरंत बंद हो जाए तो मुझे पता चल जाए, लेकिन क्या रहता है थोड़े टाइम के बाद वो बंद होता है, फ्लैश उसमें चालू रहता है ना, जब वो फ्लैश बंद हुआ फिर मेरे समझ में आया कि अरे ये रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। और यहाँ पर आने के बाद है ना मैं वापस से ऑन करी हूँ, मैं बोली अब क्या कर सकती हूँ, लेकिन आप लोग भी देख सकते हैं मैं तीन टाइप का नोज़ल ली हूँ और तीनों से डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर बनाई हूँ और काफ़ी सुंदर लुक आ रहा था। और एक में ना मैं बरगंडी कलर डाल के ऐड करी हूँ, एक में ब्लू डाली हूँ और एक में है ना मैं पर्पल कलर डाल, सॉरी पर्पल नहीं, मैं बेबी पिंक कलर डाली हूँ। ये तीन कलर के कॉम्बिनेशन से मैं ये केक बनाई हूँ। अगर आप लोगों को मेरा ये केक पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना। और ये है मेरे केक का फाइनल लुक, इसलिए है ना मैं आराम से ही दिखा रही हूँ कि आप लोगों को जो भी डाउट है क्लियर हो जाए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.